Hello everyone, welcome you all in GDC. मैं गौतम कुमार। आज हम लोग जिला परिषद फार्मासिस्ट 2023 जो कुल पद 540 MAHARSHTRA में निकली है, उसमें जो हम लोग क्वेश्चंस की सीरीज सॉल्व कर रहे थे, आज PHARMACOLOGY PART 10 हम लोग क्या करेंगे, सॉल्व करेंगे। यानी टोटल 20 क्वेश्चंस आज वाली भी क्लास में हम लोग देखने वाले हैं, उसको समझने वाले हैं और उसको सॉल्व करने वाले हैं। और आज हम लोग दोहरा शतक पूरा करने वाले हैं। दोहरा शतक मतलब ऑलरेडी हम लोग 180 क्वेश्चन सॉल्व कर चुके हैं PHARMACOLOGY में, और आज वाला पार्ट में अगर 20 क्वेश्चन ऐड हो जाएगा तो टोटल 200 क्वेश्चन PHARMACOLOGY का सॉल्व हो जाएगा। It means आज हम दोहरा खुशी के साथ दोहरा शतक लगाने वाले हैं। क्लियर? सो, uh, स्टूडेंट आ जाएं फर्स्ट क्वेश्चन पे। So come to the first question, intravenous drug given at which angle? Intravenous drug मैंने आपको पहले भी यानी कि इससे पिछले वाले भी पार्ट में ये क्वेश्चंस कहीं ना कहीं हम देख चुके थे। इंट्रावेनस ड्रग को बताइए कौन से एंगल से दिया जाएगा? 45 नहीं जी, आ, 25, 10 टू 15, 90, क्या हो जाएगा करेक्ट आंसर? सर यहाँ पर करेक्ट आंसर होगा 25, लेकिन दिया गया है 45, कोई बात नहीं, करेक्ट आंसर क्या होगा? 25 डिग्री से हम इंट्रावेनस ड्रग को क्या करते हैं स्टूडेंट, इंजेक्ट करते हैं बॉडी के अंदर। तो इंट्रामस्कुलर कौन से रूट से दिया जाता है? 90, सबक्यूटेनियस 45, इंट्रावेनस 25 और इंट्राडर्मल 10 टू 15 डिग्री सेल्सियस। कर लोगे question solve? Okay, come to the next question. What does the term bioavailability means? Bioavailability का मतलब क्या पूछा जा रहा है कि बायोअवेलेबिलिटी ड्रग का मतलब क्या होगा? Plasma protein binding degree of substance नहीं होगा, permeability through the brain blood barrier नहीं होगा, फ्रैक्शन ऑफ अनचार्ज्ड ड्रग और अनचेंज्ड ड्रग, अनचेंज्ड या तो अनचार्ज दोनों कह सकते हैं। Unchanged drug reaching the systemic circulation following any route of administration, obvious सी बात है। फ्रैक्शन, फ्रैक्शन मतलब percent of drug reaches in systemic for, uh, systemic circulation in unchange form. यानी जैसे हमने 100 एमएल का एक टैबलेट लिया, 100 एमजी का सॉरी टैबलेट लिया, वो 20 एमजी ब्लड में गया, तो 20 एमजी उसका क्या है, बायो अवेलेबिलिटी, कि कितना प्रतिशत ड्रग कहां पर गया ब्लड के अंदर, यानी सिस्टमिक सर्कुलेशन में गया, वही बायो अवेलेबिलिटी होती है। तो ऑप्शन सी यहाँ पे करेक्ट लग रहा है। Amount of a substance in urine relative, नहीं यूरिन वाला भी नहीं होगा। सो ऑप्शन यहाँ पर केवल एक ही सही है बायो अवेलेबिलिटी से रिलेटेड, वो है option number C. That's why correct answer क्या हो जाएगा जी, फ्रैक्शन ऑफ अनचार्ज ड्रग। तो बायो अवेलेबिलिटी क्या कहलाती है? The rate and extent of absorption of drug from a dosage form administered by any route, किसी भी रूट से उनको एडमिनिस्टर्ड किया जाएगा, as determined by its concentration time curve, यानी कि AUC, ये कंसंट्रेशन टाइम कर्व यहाँ पे दिख रहा होगा आपको ग्राफ में, ये AUC से इनको क्या किया जाता है, डिटरमाइन किया जाता है।
Bio availability of drug injection IV, IV का बायो अवेलेबिलिटी कितनी होती है? 100%। अगर आप इंट्रावेनस रूट से किसी ड्रग को आप अपनी बॉडी में लेते हो स्टूडेंट, तो याद रखेंगे कि उनकी बायो अवेलेबिलिटी कितनी होगी, 100% होगी। It indicates measurement of the rate and extent amount, ये measurement of the rate and extent amount को इंडिकेट करता है of therapeutics active drug reaches the systemic circulation. अगर जितना ज्यादा ड्रग की बायो अवेलेबिलिटी होती है स्टूडेंट, उतना ही ज्यादा चांस रहता है कि ड्रग हमारी बॉडी में जाकर के अपना मैकेनिज्म ऑफ एक्शन शो करेगा, क्योंकि ड्रग अगर ब्लड में चला गया तो अब वो टारगेट ऑर्गन में क्या करेगा, रीच करेगा, और जितना ज्यादा ड्रग टारगेट ऑर्गन में जाएगा उतना ज्यादा वो इफेक्ट कॉज करेगा। क्लियर? तो ड्रग की जितनी अच्छी बायो अवेलेबिलिटी होती है उतना उतना अच्छा ड्रग होता है, ठीक है ना। याद रखेंगे इंट्रावेनस से 100% बायो अवेलेबिलिटी होती है, बाकी सारे रूट में बायो अवेलेबिलिटी बहुत कम रहती है। Stimulation of the sympathetic system will cause, अगर हम सिंपैथेटिक सिस्टम, सिंपैथेटिक मतलब एड्रीनर्जिक सिस्टम की बात की जा रही है, यानी कि एड्रीनलिन नॉर एड्रीनलिन अगर एक्टिवेट होंगे तो हमारी बॉडी में क्या होगा, ब्रोंकाई में क्या होगा, ब्रोंकोडाइलेशन। हाँ जी, ब्रोंकाई में ब्रोंकोडाइलेशन होगा, क्योंकि एसिटाइल कोलिन यानी कोलिनर्जिक सिस्टम क्या कराता है, ब्रोंको कॉन्स्ट्रिक्शन करवाता है, ये ब्रोंकाई को डायलेट करते हैं, इसलिए तो हम बीटा टू सिंपैथोमाइमेटिक ड्रग देते हैं अस्थमा वाले पेशेंट को, ताकि उनका ब्रोंकाई डायलेट हो जाए और एयर का सप्लाई यानी पैसेज क्या हो जाए, बढ़ जाए। ब्रोंको कॉन्स्ट्रिक्शन करेंगे नहीं, नो इफेक्ट नहीं, कैन नॉट बी, अरे भाई ये सब नहीं होगा, क्या होगा, तो ब्रोंकाई को डायलेट करेगा एड्रीनलिन नॉर एड्रीनलिन यानी कि एड्रीनर्जिक सिस्टम, और we can also say sympathetic system, या तो एपिनेफ्रिन और नॉर एपिनेफ्रिन भी कहते हैं एड्रीनलिन और नॉर एड्रीनलिन को, याद रखेंगे। So here options A is the correct answer, that is the bronchodilation caused by sympathetic system, clear in lungs. तो यहां पर क्या है, sympathetic stimulation of beta two receptor at bronchi cause bronchodilation, bronchodilation क्या करते हैं, कॉज करते हैं, ठीक है ना। फाइट एंड फ्लाइट हार्मोन्स है, टेकिकार्डिया हार्ट रेट बढ़ाएगा, कार्डियक आउटपुट बढ़ाएगा, ब्रोंकाई को डायलेट करेगा, आईज में आईज में मिड्रियासिस यानी प्यूपिल को डायलेट कराएगा, ग्लूकोनियोजेनेसिस यानी कि ग्लूकोज का फॉर्मेशन कराएगा अदर देन कार्बोहाइड्रेट, डायफोरेसिस करवाएगा और आपका हाइपरटेंशन, ठीक है ना, डिक्रीज क्या करवाएगा, सलाइवा का सिक्रेशन कम कराएगा, लैक्रिमल टीयर्स का फॉर्मेशन कम होगा, प्रॉपर डाइजेशन नहीं होगा, डिफिकेशन होगा और यूरिनेशन भी आपको देखने को मिल सकते हैं कम, ठीक है। चलिए come to the next question, phentolamine is a, phentolamine एक ड्रग है जी, ये कौन से ड्रग है भाई, तो एड्रीनर्जिक न्यूरॉन ब्लॉकर ड्रग है, एच वन एंटागोनिस्ट है, अल्फा एड्रीनो रिसेप्टर एंटागोनिस्ट है, बीटा एड्रीनो रिसेप्टर एंटागोनिस्ट है। तो फेंटोलामाइन आपका अल्फा एड्रीनो रिसेप्टर ड्रग है। फेंटोलामाइन ड्रग क्या है जी, तो अल्फा एड्रीनो रिसेप्टर ड्रग है, प्राजोसिन, अल्फाजोसिन, टेराजोसिन, ट्रेमाजोसिन, टैमसुलोसिन, फेंटोलामिन, ये सब क्या है? Alpha adreno receptor blocker drug हैं। So option C here is the correct answer for this question. तो देखिए यहाँ पर फेंटोलामिन कौन से ड्रग हैं? तो ये आपके नॉन सेलेक्टिव इमिडाजोलिन डेरिवेटिव्स हैं जो अल्फा एड्रीनर्जिक ब्लॉकिंग ड्रग के अंडर में आते हैं। तो फिनॉक्सी बेंजामिन हो गया, ergotamine, ergotoxin, phentolamine, chlorpromazine, prazosin, terazosin, doxazosin, alfuzosin, tamsulosin, yohimbine, dihydroergotamine, dihydroergotoxins, ये सारे ड्रग्स क्या हैं स्टूडेंट? तो अल्फा एड्रीनर्जिक ब्लॉकिंग ड्रग हैं, यानी अल्फा रिसेप्टर को क्या करते हैं? ब्लॉक करते हैं। अल्फा रिसेप्टर किसके होते हैं? तो आपने पढ़ा होगा कि एड्रीनर्जिक सिस्टम में दो रिसेप्टर होते हैं, अल्फा और अल्फा, अल्फा और बीटा रिसेप्टर। तो ये अल्फा रिसेप्टर को एंटागोनाइज करेंगे, ब्लॉक करेंगे। Come to the next question, which anaesthetic is known to cause hallucination? कौन सा एनेस्थेटिक ड्रग है जो हेलुसिनेशन कॉज करता है? Ketamine, thiopentone, fentanyl, nitrous oxide. तो which anaesthetic is known to cause hallucination? तो बेसिकली कीटामाइन, कीटामाइन जो ड्रग हो गए स्टूडेंट वो क्या कराएँगे? तो हेलुसिनेशन कॉज कराने के लिए रिस्पॉन्सिबल होते हैं। इसलिए तो इसको हम क्या कहते हैं कीटामाइन को? Dissociative, dissociative anaesthesia, dissociative anaesthesia के कैटेगरी में इनको रखा जाता है। क्या कॉज करता है? हेलुसिनेशन कॉज करता है सर, याद रखेंगे। तो ketamine it produce a trance like state known as dissociative anaesthesia. Dissociative anaesthesia cause करवाता है, characterised by intense analgesia, analgesic यानी पेन, इमोबिलिटी, इमोबिलिटी होगा, एमिनसिया, भूल जाओगे आप चीजों को, a feeling of dissociation from one's own body, अपनी बॉडी से फीलिंग खत्म हो जाएगी आपकी। साइड इफेक्ट में हेलुसिनेशन है, डिलूरियम है, साइको, साइकोमाइमेटिक इफेक्ट है, इनवॉलंटरी मूवमेंट होगा during recovery and if used as a sole agent, यानी कि आपके मसल्स ऐसे ऐसे मूव करेंगे involuntary. Diazepam used as a pre anaesthetic medication to prevent this symptom. अगर इस सिम्टम्स को कीटामाइन के हेलुसिनेशन या तो ये सारे एडवर्स इफेक्ट को अगर कम करना है तो आप प्री एनेस्थेटिक के रूप में डायजेपाम ड्रग दे सकते हैं, उसके बाद कीटामाइन ड्रग क्या कीजिए, यूज कीजिए। नेक्स्ट क्वेश्चन है, phenobarbitone is acting barbiturate, ultra short, short, intermediate, long. Long acting drug है जी, मेफोबार्बिटोन, फिनोबार्बिटोन, ये दोनों ड्रग बार्बिचुरेट कैटेगरी के हैं। सेडेटिव हाइप्नोटिक्स ड्रग है, यानी कि आपको सेडेशन, कामिंग इफेक्ट और स्लीपिंग इफेक्ट कॉज करने के लिए, यानी बेसिकली इंसोमिया के केस में, यानी अगर किसी को नींद नहीं आती है उस केस में हम क्या करते हैं, बार्बिचुरेट ड्रग देते हैं, जो लॉन्ग एक्टिंग ड्रग है ना, फिनोबार्बिटोन और मिफोबार्बिटोन। तो करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा, लॉन्ग एक्टिंग ड्रग होते हैं। क्या होते हैं भाई? तो सर फिनोबार्बिटोन जो ड्रग होते हैं वो लॉन्ग एक्टिंग ड्रग के अंडर में कंसीडर किए जाते हैं। तो लॉन्ग एक्टिंग में देखिए फिनोबार्बिटोन और मेफोबार्बिटोन है, शॉर्ट एक्टिंग में butabarbital, secobarbitone, pentobarbitone, ultra short acting में hexobarbitone, methohexitone, thiopentone, हाइप्नोटिक में डायजिपाम, फ्लूराजिपाम, नाइट्राजिपाम, अल्प्राजोलम, टेमाजिपाम और ट्रायजोलम ड्रग हैं। एंटी एंजाइटी में diazepam, oxazepam, lorazepam, alprazolam, clonazepam, chlordiazepoxide है। मसल रिलैक्सेंट में डायजिपाम है। नॉन बेंजोडाइजिपाम में जोपिक्लोन, जोल्पिडेम, ज़ेलिप्लोन, एस जोपिक्लोन और एटिजोलम ड्रग है। अदर हाइप्नोटिक में ट्राइक्लोफोस, मेलाटोनिन, रामेल्टियोन और सर्बोरेक्सेंट ड्रग है। इनके ट्रिक्स भी होता है। कैसे ट्रिक्स होता है भाई? तो पीएम की साँसें थम गई, पीएम की बीपी बढ़ी, जिससे साँसें क्या हो गई, थम गई। साँसें क्या हो गई भाई, थम गई। तो पी से पेंटोबार्बिटोन, एम से मेफोबार्बिटोन, बी से ब्यूटोबार्बिटोन, पी से पेंटो अपना पेंटोबार्बिटोन। तो यहाँ से फिनोबार्बिटोन, मेफोबार्बिटोन हो गया। ये आपके लॉन्ग एक्टिंग ड्रग हैं, ये लॉन्ग एक्टिंग ड्रग है। बीपी यानी कि ब्यूटोबार्बिटोन, पेंटोबार्बिटोन और एस से सीकोबार्बिटोन, ये आपका क्या है जी, शॉर्ट एक्टिंग ड्रग है। और थम यानी कि थायोपेंटोन, आपका थायोपेंटोन जो आपका ड्रग है, हेक्सोबार्बिटोन आपका ड्रग है, एमोबार्बिटल और मिथोहेक्सिटोन, ये आपका अल्ट्रा शॉर्ट एक्टिंग ड्रग है। कैसे याद करते हैं? तो पीएम की बीपी बढ़ने से साँसें थम गई, ये आपको क्या करना है, याद रखना है कि पीएम की बीपी बढ़ने से साँसें थम गई। इससे आप बार्बिचुरेट कैटेगरी के सारे ड्रग आपको याद हो जाएँगे इस ट्रिक्स को अगर आप फॉलो करोगे डियर स्टूडेंट तो, ठीक है। Come to the next question, the hypotensive effect, hypotensive यानी बीपी का लो होना of clonidine is due to action of, clonidine क्या है जी? तो सेंट्रल सिंपैथोलाइटिक ड्रग है, बहुत बार पढ़ चुके हैं, सेंट्रल सिंपैथोलाइटिक ड्रग है सर। और इसके साथ कौन है? मिथाइल डोपा, दो ड्रग हैं, मिथाइल डोपा और क्लोनिडीन सेंट्रल सिंपैथोलाइटिक ड्रग है। क्या है भाई? तो सेंट्रल सिंपैथोलाइटिक ड्रग है। क्या करता है? तो अल्फा टू पर एज अ एगोनिस्ट बाइंड करता है, जिसके कारण एड्रीनलिन और एड्रीनलिन के रिलीज रुक जाती है, रिलीज नहीं होता तो हाइपरटेंशन नहीं होते, क्या हो जाता है, पेशेंट की बीपी फॉल हो जाती है, यानी कि हाइपोटेंशन होता है। तो क्या है जी, अल्फा एड्रीनर्जिक रिसेप्टर पे एज अ एगोनिस्ट बाइंड करते हैं, बीटा एड्रीनर्जिक रिसेप्टर पर एच वन और एच टू। तो अल्फा एड्रीनर्जिक रिसेप्टर पर क्या करते हैं, अपना इफेक्ट कॉज करते हैं। कौन भाई? क्लोनिडीन। ऑप्शन ए यहां पर क्या हो जाएगा स्टूडेंट, करेक्ट हो जाएगा। ये अल्फा और अल्फा पे भी पता है, अल्फा पे भी आपको याद रखना है कि अल्फा टू रिसेप्टर पे एज अ एगोनिस्ट क्या करते हैं, वर्क करते हैं। क्लियर? कौन सा ड्रग? क्लोनिडीन और मिथाइल डोपा, दोनों ड्रग आपके कहां पर आते हैं, सेंट्रल सिंपैथोलाइटिक में, एंटी हाइपरटेंसिव ड्रग में। मैंने ट्रिक से आपको याद भी करवाया था कि सेंट्रल गवर्नमेंट ने कॉलोनी में मिठाई बंटवाई। सेंट्रल गवर्नमेंट यानी सेंट्रल सिंपैथोलाइटिक ड्रग, कॉलोनी यानी क्लोनिडीन और मिठाई यानी कि मिथाइल डोपा। इस ट्रिक से आप इसको याद कर सकते हो। तो यहाँ पे ड्रग है renin angiotensin inhibitor, anti hypertensive drug बहुत बार पढ़ चुके हैं। ऐसे इनहिबिटर में कैप्टोप्रिल, सारे प्रिल वाले ड्रग यहाँ पर आ जाएंगे, captopril, enalapril, lisinopril, ramipril, perindopril, benazepril, fosinopril, quinapril, trandolapril. Angiotensin receptor blocker में आपका losartan, candesartan, irbesartan, valsartan, Olmesartan, direct renin inhibitor में एलिस्किरेन, डायरेटिक थायाजाइड में hydrochlorothiazide, chlorthalidone, indapamide, loop diuretics में furosemide, bumetanide, potassium sparing diuretics में spironolactone, eplerenone, triamterene, amiloride, calcium channel blocker में फिनाइल अल्काइलामीन में वेरापामिल, बेंजाइल बेंजोथायाजेपिन में डिल्टियाजेम, डाई हाइड्रोपायरिडीन्स में निफेडिपिन, फेल्डोपिन, एम्लोडिपिन, निकार्डिपिन, वेसोडायलेटर में arterioles, hydralazine, minoxidil, diazoxide, arterial venous में सोडियम नाइट्रोप्रोसाइड, सिंपैथेटिक इनहिबिटर में बीटा एड्रेनर्जिक ब्लॉकर में प्रोप्रानोलॉल, मेटोप्रोलॉल, एटिनोलॉल है। अल्फा प्लस बीटा में आपका लेबिटालॉल, कार्वेडिलॉल, अल्फा एड्रेनर्जिक ब्लॉकर में prazosin, terazosin, doxazosin, phentolamine, central sympatholytic में देखिए क्लोनिडीन और मिथाइल डोपा ड्रग है। प्लाज्मा काइनिन में ब्रेडिकाइनिन और कैलिडीन, प्लाज्मा काइनिन में ब्रेडिकाइनिन और कैलिडीन ड्रग हैं। ये सब के सब क्या है स्टूडेंट? तो सर ये सब के सब anti hyper lipid sorry anti hypertensive drug है, यानी कि हाइपरटेंशन को कम करने के लिए रिस्पॉन्सिबल होते हैं। Come to the next question, which of the following is a plasma kinin? अभी तो बताया plasma kinin, kallidin, serotonin, histamine, renin. अभी देखो ना यहाँ पर क्या है जी, प्लाज्मा काइनिन में क्या है? तो प्लाज्मा काइनिन में ब्रेडिकाइनिन और कैलिडीन है। लास्ट वाला ऑप्शन देखो, लास्ट वाला प्लाज्मा काइनिन है ना, तो इसी से क्वेश्चन क्या हो जाएगा, सॉल्व हो जाएगा, that is the kallidin. Plasma kinin का एग्जांपल क्या है स्टूडेंट? कैलिडीन है, ठीक है। चलिए तो क्या है भाई, तो bradykinin and kallidin, plasma kinin जिसको कहते हैं, plasma kinin are polypeptide split off from a plasma globulin kininogen by the action of specific enzyme kallikreins. The two important plasma kinins, kallidin and bradykinin, were discovered around 1950s by two independent lines of the investigation into the hypotensive activity of urine and certain snake venoms. कुछ स्नैक्स venoms में भी ये क्या होते हैं, एक्ट होते हैं। Come to the next question, that is the nicotinic acid. Nicotinic acid क्या करता है जी? Increased high density lipoprotein level, increased triglyceride synthesis, type 2 hyperlipoproteinemia and decreased hydrolysis of VLDL यानी कि very very low density lipoprotein. तो देखिए हाई डेंसिटी लिपोप्रोटीन हमारे लिए क्या होते हैं, गुड लिपिड होते हैं। बाकी सारे के सारे लिपिड क्या होते हैं, बैड होते हैं, चाहे वो काइलोमाइक्रोन हो, चाहे वो काइलोमाइक्रोन रेमिनेंट हो, चाहे वो वेरी लो डेंसिटी लिपोप्रोटीन हो, चाहे वो इंटरमीडिएट डेंसिटी लिपोप्रोटीन हो, चाहे वो लो डेंसिटी लिपोप्रोटीन हो, हमारे लिए सबके सब बैड लिपिड हैं। गुड केवल क्या होते हैं, एचडीएल। गुड्स लिपिड ओनली कौन होते हैं भाई, तो एचडीएल हमारे लिए गुड लिपिड होते हैं। और निकोटिनिक एसिड इसी को क्या करता है, इंक्रीज करता है। निकोटिनिक एसिड क्या करते हैं जी, तो good lipid high density lipoprotein को गुड को इंक्रीज करता है। और बेसिकली ये क्या है जी, तो एस ए यानी स्टेरॉल एस, स्टीयरिक एसिड या स्टेरॉल एसिड आपको करके याद रखना, इनहिबिटर है ये, ठीक है ना, ड्रग भी है। क्लियर। चलिए तो क्या है जी, nicotinic acid is a B group vitamin in large dose inhibit triglyceride synthesis in the liver and very low density lipoprotein production resulting in the decreased low density lipoprotein. It also increase the high density lipoprotein cholesterol. HDL cholesterol level को क्या करता है, इंक्रीज करता है, यानी गुड लिपिड्स को हमारी बॉडी में ये इंक्रीज करवाता है।
Come to the next question, mechanism of action of fibrate in treatment of hyperlipidemia. क्या करा जी? Mechanism of action of fibrate, fibrate का हाइपरलिपिडीमिया में क्या रोल है? बेंजोफिब्रेट आपका ड्रग हो गया, फिनोफिब्रेट हो गया, क्लोफिब्रेट हो गया और गेमीफिब्रेट, इनका क्या रोल है जी? क्या रोल है इनका? तो ये लिपोप्रोटीन लाइपेज एक्टिवेटर हैं जी, ये क्या करते हैं? लिपोप्रोटीन लाइपेज एंजाइम को एक्टिवेट करते हैं। देखिए हाइपरलिपिडीमिया के कंडीशन में हम एचएमजी को enzyme A inhibitor drug, HMG reductase enzyme inhibitor drug, atorvastatin, pitavastatin, rosuvastatin, simvastatin, ये सारे ड्रग यूज करते हैं। बाइल एसिड सिक्वेस्ट्रेंट में कोलेस्ट्रामिन, कोलेस्टिपॉल यूज करते हैं। इसके अलावा कौन सा ड्रग है आपका? लिपोप्रोटीन लाइपेज एक्टिवेटर में बेंजोफिब्रेट, फिनोफिब्रेट, क्लोफिब्रेट, गेमीफिब्रेट ड्रग यूज करते हैं। इसके अलावा यहाँ पर ड्रग होता है लिपोलाइसिस में निकोटिनिक एसिड यूज करते हैं और स्टेरॉल एसिड इनहिबिशन में, स्टेरॉल एब्जॉर्प्शन इनहिबिशन में कौन सा ड्रग यूज करते हैं? एजीटी में भी। यही तो ड्रग आपका है एंटी हाइपरलिपिडेमिक ड्रग। तो ये एक्टिवेट करते हैं लिपोप्रोटीन लाइपेज एंजाइम को ताकि ब्रेकडाउन हो। लाइपेज मतलब जो लिपिड का ब्रेकडाउन करे, जितना ज्यादा लिपिड का ब्रेकडाउन होगा ट्राइग्लिसराइड का लेवल उतना ही कम होगा, ब्लड कोलेस्ट्रॉल लेवल उतना ही कम होंगे। सो ऑप्शन ए यहाँ पर क्या होगा? करेक्ट आंसर होगा। जितने भी फिब्रेट होते हैं ना, सबके सब क्या होते हैं? एक्टिवेटर होते हैं, लिपोप्रोटीन लाइपेज एक्टिवेटर होते हैं, ठीक है ना। देखो भाई ये सेम है, यहाँ पर पीपीआर अल्फा एगोनिस्ट है, यानी एक रिसेप्टर है, तो सुनना, और ये रिसेप्टर भी क्या करता है? लिपोप्रोटीन लाइपेज को एक्टिवेट करते हैं। दोनों आंसर यहाँ पर सही होंगे, ठीक है ना, ऐसा नहीं है। तो देखिए यहाँ पर थोड़ा सा कंफ्यूजन था कि फिब्रेट क्या करता है, तो एक्टिवेट करता है पीपीआर अल्फा रिसेप्टर को, जो लिपोप्रोटीन लाइपेज सिंथेसिस को क्या करेगा? इंक्रीज करेगा। तो मैंने क्या बताया कि ये लिपोप्रोटीन लाइपेज एक्टिवेटर भी है, दोनों आंसर सही है। लेकिन अगर आंसर बेस्ट आंसर मैंने सेकंड ऑप्शन पे गया ही नहीं, तो सेकंड ऑप्शन में पढ़ा नहीं, दैट्स वाई ये थोड़ा मेरे माइंड से स्किप कर गया। सेकंड ऑप्शन जो है वो बेस्ट है, ये क्या है? बेस्ट है, करेक्ट दोनों है। देखिए ना, ये एक्टिवेट कर रहा है ना लिपोप्रोटीन लाइपेज की सिंथेसिस को बढ़ा रहा है, बढ़ाने का मतलब क्या हुआ? एक्टिवेट करना, जिस कारण वेरी लो डेंसिटी लिपोप्रोटीन क्या हो जाएंगे? डिग्रेड हो जाएंगे, कम हो जाएंगे। तो ऑप्शंस दोनों सही है, ये भी सही है, ये भी सही है, लेकिन बेस्ट क्या है? पीपीआर अल्फा ब्लॉकर ड्रग है ये, ब्लॉकर नहीं एगोनिस्ट ड्रग है ये, ठीक है। कर लोगे तो थोड़ा सा वो ऑप्शन मैंने, इसलिए हमेशा ऑप्शन चारों पढ़ने चाहिए, मैंने अभी वो ऑप्शन नहीं पढ़ा, टीचर्स होकर के मैंने गलती कर दिया है ना, चारों ऑप्शंस पढ़ने चाहिए इसलिए। चलिए come to the next question, correct sequence of urine formation. Urine का फॉर्मेशन का करेक्ट सीक्वेंस क्या है? पहले फिल्ट्रेशन होगा, देन रीअब्जॉर्प्शन होगा, देन सिक्रीशन होगा। Secretion, reabsorption, filtration, reabsorption, secretion, filtration, reabsorption, filtration, secretion. Sir आपने पहले, पहले वाला ऑप्शन ही तो सही है, फिल्ट्रेशन, रीअब्जॉर्प्शन, सिक्रीशन, लेकिन मैंने अब इस बार चारों ऑप्शन पढ़े। होता ना कि भाई एक बार गलत हो गया है तो अब चारों पढ़ो, <laughs> ठीक है। तो देखिए पहले फिल्ट्रेशन होता है, ब्लड का फिल्ट्रेशन होगा, देन रीअब्जॉर्प्शन होता है प्रोक्सिमल कन्वोल्यूटेड ट्यूब्यूल से, लूप ऑफ हेनल से, डिस्टल कन्वोल्यूटेड ट्यूब्यूल से, कलेक्टिंग डक्ट से, उसके बाद सिक्रीशंस होते हैं, यही ना। तो ऑप्शन ए यहाँ पर क्या हो जाएगा, करेक्ट ऑप्शन हो जाएँगे। नेफ्रॉन्स में यही प्रोसेस के द्वारा क्या होता है, हमारी बॉडी के अंदर में यूरिन का फॉर्मेशन होता है स्टूडेंट। तो filtration, reabsorption, secretion is the correct options, ठीक है। सबसे पहले आपका फिल्टर, फिल्ट्रेशन होगा, देन रीअब्जॉर्प्शन होगा, देन आपका सिक्रीशंस होंगे, क्लियर। उसके बाद बॉडी से एक्सक्रीट आउट हो जाएगा urine. Come to the next question, what factor maintains the normal blood pH? कौन सा फैक्टर है जो नॉर्मल ब्लड पीएच को मेंटेन करेगा? तो what factor maintain the normal blood pH, कौन सा factor? Tubular secretion of hydrogen ions, tubular secretion of calcium ion, tubular secretion of potassium ion, tubular secretion of sodium ions. तो कौन सा फैक्टर ब्लड पीएच को मेंटेन करेगा? ये भी आपका डायरेक्ट से ही क्वेश्चंस है। तो tubular secretion of hydrogen ion, hydrogen ion से ट्यूबुलर सिक्रीशन जो होता है वो आपके नॉर्मल ब्लड पीएच को क्या करेगा, मेंटेन करेगा। एच जब अंदर आएगा तो वहाँ पर क्या हो जाएगी, बेसिसिटी बढ़ेगी। कहाँ पर? आपके ब्लड के अंदर में। क्लियर? चलिए, the kidney have two main way to maintain acid base balance. दो मेन uh, आपके पास ऑप्शन है किडनी के पास। देयर सेल रीअब्जॉर्ब बाइकार्बोनेट, इनके सेल बाइकार्बोनेट को रीअब्जॉर्ब करते हैं, बाइकार्बोनेट मतलब basic pH, from the urine back to the blood. They secrete hydrogen ion to the urine, और यूरिन में हाइड्रोजन आयन को क्या करवाते हैं, सिक्रीट करते हैं। By adjusting the amount of reabsorbed and secreted, यानी बाइकार्बोनेट को अंदर लाएगा और हाइड्रोजन को बाहर भेजेगा ताकि क्या हो, बैलेंस हो। उस दोनों से क्या करेंगे, बैलेंस करेंगे। क्लियर? रीअब्जॉर्प्शन मतलब वापस से ब्लड में आना, और सिक्रीशन का मतलब है कि ब्लड यूरिन में जाना, ब्लड से यूरिन में जाना, ठीक है ना। तो बाइकार्बोनेट को रीअब्जॉर्ब किया जाएगा और हाइड्रोजन को वापस से नेफ्रॉन में भेजा जाएगा बॉडी से बाहर करने के लिए। और इसी मैकेनिज्म से ये क्या करते हैं, हमारे अंदर ब्लड के अंदर पीएच को मेंटेन करते हैं। Come to the next question, mechanism of action of bromocriptine, bromocriptine sorry bromocriptine का मैकेनिज्म ऑफ एक्शन क्या है जी? एगोनिस्ट है डी टू रिसेप्टर पर, एंटागोनिस्ट है डी टू रिसेप्टर पर, एंटागोनिस्ट है डी वन रिसेप्टर पर, और एंटागोनिस्ट है अल्फा रिसेप्टर पर। ब्रोमोक्रिप्टिन ड्रग बेसिकली बुरा मुँह बन गया डी टू रिसेप्टर पर एज अ एगोनिस्ट। इसको आपने कहां पर यूज किया होगा, तो इसको आपने यूज किया होगा पार्किंसन के केस में। पार्किंसोनियन यानी कि ड्रग्स फॉर पार्किंसोनियन यानी पार्किंसन को ठीक करने के लिए ब्रोमोक्रिप्टिन ड्रग यूज किए जाते हैं, जो कि क्या है जी, तो डी टू रिसेप्टर पर एज अ एगोनिस्ट काम करते हैं, डोपामिन एगोनिस्ट है ब्रोमोक्रिप्टिन, प्रामीपेक्सोल, परगोलाइड, रोपनीरोल, ये चार ड्रग आपने पढ़ा होगा, ब्रोमोक्रिप्टिन, परगोलाइड, प्रामीपेक्सोल और रोपनीरोल, ये चारों ड्रग क्या है, तो डी टू रिसेप्टर पर एज अ एगोनिस्ट काम करते हैं, पार्किंसन में यूज होते हैं। कैसे याद करते हैं, तो बुरा फेस दिखा, बुरा फेस मतलब बुरा से हो जाता है ब्रोमोक्रिप्टिन, फेस दिखा किसका भाई, रोशनी, आ, हम्म रो, बुरा फेस दिखा किसका भाई? रोपनीरोल, क्योंकि वो रो रही थी। प्रामीपेक्सोल का, हाँ प्रामी का, तो पर या तो परी भी लिख सकते हैं। तो बुरा फेस किसका दिख रहा था भाई? परी का। परी से हो जाता है प्रामीपेक्सोल, ड्रग का नाम है जी, क्योंकि वो रो रही थी, रोना से हो जाता है रोपनीरोल। किस लिए? तो पर्क चॉकलेट के लिए, यानी परगोलाइड। चार ड्रग आते हैं, याद आ गया। तो बुरा फेस बन गया किसका भाई, किसका दिख रहा था? परी का, तो बुरा से ब्रोमोक्रिप्टिन, परी से प्रामीपेक्सोल, क्योंकि वो रो रही थी, रोना से हो जाएगा रोपनीरोल। किस लिए? तो पर्क चॉकलेट के लिए, यानी परगोलाइड। ये चार ड्रग हैं जो डी टू रिसेप्टर पे एज ए एगोनिस्ट वर्क करते हैं और पार्किंसन के केस में यानी ड्रग्स फॉर पार्किंसोनियन क्या होते हैं, यूज होते हैं स्टूडेंट। तो देखिए यहाँ पर कह रहा है ब्रोमोक्रिप्टिन क्या है जी आपका, प्रामीपेक्सोल अर्गो डेरिवेटिव्स है। मैकेनिज्म ऑफ एक्शन क्या है? तो पार्शियल एगोनिस्ट है, central and peripheral D two receptor पर, activation of mammotroph cell in the pituitary block, prolactin secretions. Pramipexole is an agonist at D2 and D3 receptor in brain. Pharmacological effect क्या है? तो centrally and peripheral D2 receptor पे एज एगोनिस्ट बाइंड करेगा, उसको एक्टिवेट करेगा और प्लाज्मा प्रोलैक्टिन लेवल को क्या करेगा, रिड्यूस करेगा। नेक्स्ट क्वेश्चन, क्लिंडामाइसिन एंटीबायोटिक्स है, एक्ट बाय इनहिबिटिंग। क्लिंडामाइसिन क्या करते हैं? सेल वॉल सिंथेसिस को इनहिबिट करेंगे, प्रोटीन सिंथेसिस को इनहिबिट करेंगे, सेल मेम्ब्रेन सिंथेसिस को इनहिबिट करेंगे और ग्लूकोज यूटिलाइजेशन को बढ़ाएंगे। मैंने आपको बताया था कि बैक्टीरिया को मारने के लिए या तो सेल वॉल को इनहिबिट करना पड़ेगा, या सेल मेम्ब्रेन में परमेबिलिटी को अल्टर करना पड़ेगा, या तो प्रोटीन को इनहिबिट करना पड़ेगा, या तो न्यूक्लिक एसिड सिंथेसिस को इनहिबिट करना पड़ेगा, या तो बैक्टीरिया के मेटाबॉलिक प्रोसेस को टारगेट करना पड़ेगा। यही टारगेट था ना, मैकेनिज्म ऑफ एक्शन यही था ना। क्लिंडामाइसिन क्या है? तो clindamycin sir protein synthesis inhibitor है। अमीनोग्लाइकोसाइड, टेट्रासाइक्लिन, क्लोरामफेनिकॉल और मैक्रोलाइड एंटीबायोटिक्स, इसके अलावा क्लिंडामाइसिन, एजिथ्रोमाइसिन जो आपके मैक्रोलाइड में आते हैं, एजिथ्रोमाइसिन, एरिथ्रोमाइसिन, ये सारे ड्रग क्या होते हैं? प्रोटीन सिंथेसिस इनहिबिटर ड्रग होते हैं। ठीक है, चलिए सो यहां पर देखिए सेल वॉल सिंथेसिस इनहिबिटर, देखिए it inhibit protein synthesis 50 S ribosome पर। सेल वॉल सिंथेसिस इनहिबिटर में beta lactam, penicillin, cephalosporin, carbapenem से है। सेल मेम्ब्रेन में पॉलीमिक्सिन है। प्रोटीन सिंथेसिस में थर्टी एस पे टेट्रासाइक्लिन, अमीनोग्लाइकोसाइड्स, फॉलेट सिंथेसिस में सल्फोनामाइड, ट्राइमिथोप्रिम, डीएनए गायरेज को quinolones, fluoroquinolones drug, DNA dependent RNA polymerase को रिफैम्पिसिन ड्रग, और 50 एस यानी प्रोटीन सिंथेसिस इनहिबिटर में macrolide, clindamycin, linezolid, chloramphenicol, streptogramins हैं। तो ये प्रोटीन सिंथेसिस इनहिबिटर है थर्टी एस और फिफ्टी एस पर। Nucleic acid synthesis inhibitor, folate synthesis यानी सल्फोनामाइड, ट्राइमिथोप्रिम, क्विनोलोन्स, फ्लोरोक्विनोलिन्स और DNA dependent RNA polymerase inhibitor that is the rifampicin. Cell membrane में पॉलीमिक्सिन और vancomycin, bacitracin, monobactam, carbapenem, cephalosporin, penicillin, beta lactam, ये सबके सब क्या है? सेल वॉल सिंथेसिस इनहिबिटर है स्टूडेंट। ये याद रखेंगे आपके ड्रग के मैकेनिज्म ऑफ एक्शन पे। ये एंटीबायोटिक्स का मैकेनिज्म ऑफ एक्शन से ये आपको याद रखना, ये एंटीबायोटिक्स का है क्या भाई? मैकेनिज्म ऑफ एक्शन कि सेल वॉल सिंथेसिस इनहिबिटर कौन है, प्रोटीन सिंथेसिस इनहिबिटर कौन है, सेल मेम्ब्रेन को अल्टर कौन करेगा, आपके न्यूक्लिक एसिड को कौन टारगेट करेगा, ये आपको याद रखना है।
Come to the next question, which of the following is also called British anti-Lewisite? ये देखिए ब्रिटिश एंटीलूसाइट एंटीडोट है जी, हैवी मेटल्स के एंटीडोट है। वर्ल्ड वार सेकंड में इसको यूज किया गया था। Disodium edetate, dimercaptosuccinic acid, desferrioxamine और डाइमर कैप्रोल। डाइमर कैप्रोल याद रखेंगे, बिल्कुल याद कर लीजिए। डाइमर कैप्रोल को ही हम ब्रिटिश एंटीलूसाइट कहते हैं। हैवी मेटल्स हैं आर्सेनिक वगैरह के, हैवी पॉइजनिंग में यूज किए जाते हैं। तो dimercaprol also called British anti Lewisite, it is only oily, pungent smelling, viscous liquid developed during World War Two. World War Two के समय इसको डेवलप किया गया था by Britishers and antidote to the arsenical war gas Lewisite. मैंने बताना कि आर्सेनिक के अगेंस्ट, आर्सेनिक की अगर पॉइजनिंग हो रही है तो उसके अगेंस्ट एज अ एंटीडोट डाइमर कैप्रोल यानी कि एंटीलूसाइट जो आपका ब्रिटिश एंटीलूसाइट है उसको यूज किया जाता है। तो आर्सेनिक के पॉइजनिंग में कौन सा एंटीडोट यूज किया जाता है तो आपको याद रखेंगे ब्रिटिश एंटीलूसाइट, या तो उसको हम कहते हैं डाइमर कैप्रोल। आई थिंक आपको ये क्वेश्चन क्या हो जाएगा, सॉल्व हो जाएगा, इसको याद रखना है student. Come to the next question. Next question पे आते हैं। Sorry, hand and foot syndrome is an adverse effect of, hand and foot syndrome किसके एडवर्स इफेक्ट है जी? Five fluorouracil, bleomycin, etoposide, actinomycin D. Hand and foot syndrome basically adverse effect है आपका फाइव फ्लूरासिल का, फ्लूसाइटोसिन जो आपका, अ, एंटी कैंसर ड्रग भी है। तो chemotherapy drug known to cause hand and foot syndrome, basically इस तरह के सिंड्रोम्स आपको देखने को मिल सकते हैं। ये आपका साइट्राबिन, सुनिटिनिब एंड सोराफिनिब से है, कैप्सिटाबिन, फ्लो फाइव फ्लोरासिल और लाइपोसोमल डॉक्सोरुबिसिन से बेसिकली देखने को मिलते हैं, ठीक है ना। तो ये आपको इस टाइप के सिम्टम्स देखने को मिलते हैं इस ड्रग के साथ। नेक्स्ट आते हैं, which of the following is second generation H one antagonist. Second generation H one antagonist इनमें से कौन से ड्रग हैं भाई? Second generation H one antagonist, alkyl amines, phthalazines, piperazines, all of the above. तो यहां पर आपका हो जाएगा all of the above. H one antagonist second generation, first generation से भी क्वेश्चन था, सेकंड जनरेशन से भी क्वेश्चन हो गया, ये ऑल ऑफ द एबव यहां पर क्वेश्चन हो जाएगा। क्या हो जाएगा student? All of the above answer, यानी कि अल्काइल अमीन्स हो, चाहे वो थैलाजीन्स हो, चाहे वो पिपेराजीन्स हो, सबके सब क्या है सेकंड जनरेशन एच वन एंटागोनिस्ट के अंदर में आते हैं। तो सेकंड जनरेशन में आपका है do not cross blood brain barrier, first generation blood brain barrier को क्रॉस करता है, लेस ड्रॉजिनेस कॉज करेगा। First generation H one antagonist ज्यादा ड्रॉजिनेस कॉज करेगा। अल्काइल अमीन में एक्रीवास्टिन, पिपेराजिन में सिट्रिजिन हाइड्रोक्लोराइड और आपका थैलाजिन, थैलाजिनोन्स में, एजिलास्टिन और पिपरिडिन में टर्फेनाडिन, एस्टेमिजोल, लोराटिडिन और फेक्सोफेनाडिन ड्रग्स आपको आएंगे।
Come to the next question, which of the following drug is anti metabolite. इनमें से कौन से ड्रग है जो है वो एंटी मेटाबोलाइट ड्रग है? Ketoconazole, flucytosine, griseofulvin, all of the above. Flucytosine anti metabolite drug जो आपको एंटी कैंसर ड्रग के रूप में भी देखने को मिलते हैं, इसमें आपका आंसर क्या हो जाएगा? फ्लूसाइटोसिन, फाइव फ्लू यूरासिल, ये सारे ड्रग क्या है जी? आपके एंटी मेटाबोलाइट ड्रग के अंडर में आते हैं। तो एंटी मेटाबोलाइट में क्या है? फ्लूसाइटोसिन ड्रग को कंसीडर किया जाता है सर, ऑप्शन नंबर बी। तो एंटी मेटाबोलाइट में फ्लूसाइटोसिन यानी फाइव फ्लू यूरासिल, फाइव फ्लूसाइटोसिन भी यहां पर कंसीडर किए जाएंगे। ठीक है, एंटी फंगल में पोलिन्स है, ये सारे ड्रग आपने पढ़ा होगा, amphotericin B, nystatin, hamycin, natamycin. Heterocyclic में आपको ग्राइसियोफ्लोबिन, इकाइनोकैंडिन में कैप्सोफंगिन, मिकाफंगिन और एनिडुलाफंगिन है। एजोल्स में इमिडाजोल में टॉपिकल इकोनाजोल, मिकोनाजोल, कोट्रिमाजोल, ऑक्सिकोनाजोल और सिस्टमिक में कीटोकोनाजोल है। ट्राइजोल्स में फ्लूकोनाजोल, इट्राकोनाजोल, वोरिकोला, पोसाकोनाजोल है। अलाइल अमीन में टर्बिनाफिन, एमोरोल्फिन, निकोमाइसिन है। अदर टॉपिकल में white field ointment, tolnaftate, sodium thiosulfates और सेलेनियम सल्फेट ड्रग देखने को मिलेंगे। Come to the next question, compare to erythromycin and azithromycin has. Erythromycin और एजिथ्रोमाइसिन दोनों क्या हैं जी? मैक्रोलाइड एंटीबायोटिक्स हैं। ये दोनों के दोनों कौन से एंटीबायोटिक्स हैं? तो मैक्रोलाइड एंटीबायोटिक्स हैं। और दोनों क्या है भाई? तो प्रोटीन सिंथेसिस इनहिबिटर है। अब कंपेयर किया जा रहा है कि इन दोनों में कंपेरेटिवली क्या है। एजिथ्रोमाइसिन के पास क्या है एरिथ्रोमाइसिन के कंपेयर में? तो azithromycin has extended antimicrobial spectrum, better gastric tolerance, longer duration of action and all of the above. तो यहाँ पे करेक्ट आंसर हो जाएगा all of the above. Erythromycin के कंपैरेटिवली एरिथ्रोमाइ एरिथ्रोमाइसिन के कंपैरेटिवली एजिथ्रोमाइसिन के पास anti microbial spectrum of activity ज्यादा है, गैस्ट्रिक टॉलरेंस ज्यादा है, लॉन्गर ड्यूरेशन ऑफ एक्शन है। That's why all of the above, यानी कि ऑप्शन डी यहां पर क्या हो जाएगा स्टूडेंट, करेक्ट आंसर हो जाएगा। तो देखिए एजिथ्रोमाइसिन के पास एक्सटेंडेड स्पेक्ट्रम ऑफ एक्शन है, फार्मेकोकाइनेटिक्स बहुत अच्छी है, बेटर टॉलरेबिलिटी है, इंप्रूव ड्रग इंटरेक्शन है, स्पेक्ट्रम एक्शन बहुत ज्यादा है, हाई एक्टिविटी है आपका, और आपका फार्मेकोकाइनेटिक्स में एसिड स्टेबिलिटी अच्छी है, ओरल एब्जॉर्प्शन अच्छी है, टिश्यू डिस्ट्रीब्यूशन अच्छी है, इंट्रासेलुलर पेनिट्रेशन अच्छा है, टी हाफ आपका मोर देन 50 आवर्स के अराउंड है, और बाइल्स के थ्रू ड्रग क्या हो जाएगा, लार्जली एक्सक्रीट होगा, और अराउंड 10% क्या होगा, किडनी के द्वारा ड्रग एक्सक्रीट होंगे। तो ये एरिथ्रोमाइसिन और एजिथ्रोमाइसिन के बीच में कंपैरिजन था कि कौन से ड्रग के पास क्या एक्टिविटीज है। एजिथ्रोमाइसिन बेस्ट होता है as compare to erythromycin. Next question, और आज के सीरीज का क्या है जी, लास्ट क्वेश्चन, यानी कि ये 200वां क्वेश्चन है, 200 वाला क्वेश्चन है, क्योंकि ये पार्ट टेंथ है, ऑलरेडी हम लोगों ने 199 क्वेश्चन सॉल्व कर लिए हैं, तो ये क्वेश्चन नंबर 200 है अगर टोटल काउंट करोगे तो, क्योंकि पार्ट 10 डिस्कस कर रहे हैं। तो which of the following glands are also known as master gland, बताइए किस ग्लैंड को मास्टर ग्लैंड कहा जाता है? तो sir anterior posterior, anterior pituitary, posterior pituitary, thyroid gland, hypothalamus. तो सर एंटीरियर पिट्यूटरी को कहा जाता है क्योंकि ये growth hormone, prolactin hormone, gonadotropin hormone, आपका ACTH यानी adrenocorticotropic hormone, follicular stimulating hormone, ये सारे हार्मोन की सिंथेसिस कौन करवाते हैं? एंटीरियर पिट्यूटरी। दैट्स वाई यहाँ पर करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा? तो एंटीरियर पिट्यूटरी हमारे मास्टर ग्लैंड होते हैं क्योंकि ये सबसे ज्यादा हार्मोन्स की सिंथेसिस करते हैं। तो ऑप्शन ए यहाँ पर क्या हो जाएगा स्टूडेंट? करेक्ट आंसर हो जाएगा। तो anterior pituitary the master endocrine gland. The pituitary gland is sometimes called master gland of the endocrine system because it controls the functions of the many other endocrine gland. Anterior lobe of the pituitary gland release growth hormones, adrenocorticotropic hormone, thyroid stimulating hormone, gonadotropins, that is the LH यानी ल्यूटिनाइजिंग हार्मोन और FSH यानी कि फॉलिक्यूलर स्टिमुलेटिंग हार्मोन। ये सारे हार्मोन ये सिंथेसाइज करते हैं। दैट्स वाई इनको क्या कहा जाता है? Master gland of the body कहा जाता है स्टूडेंट। क्लियर? तो आई थिंक आपका ये वाला पार्ट यानी 20 वाला पार्ट भी कम, टोटल 20 क्वेश्चंस आज वाली सीरीज में कंप्लीट हो गया विद देयर एक्सप्लेनेशन। नेक्स्ट सीरीज में नेक्स्ट क्वेश्चंस के साथ मिलेंगे स्टूडेंट। तो मिलते हैं अगले क्लास में अगले कॉन्सेप्ट, अगले क्वेश्चंस, अगले नेक्स्ट 20 क्वेश्चंस के लिए। Thank you everyone for watching GDC and supporting GDC. Thank you once again.